नमस्कार, जय Hind. Dear friends, 90 days free spoken English course में आपका स्वागत है। आज है डे 63 और हम सीखेंगे Modals में कैन और कुड के यूजेज। 62 में आपको बहुत ईमानदारी से Modals के जो बेसिक कॉन्सेप्ट्स हैं वो बताए गए हैं। कैन, मे और माइट के यूज हम कैसे करें।
घर बैठे बिना कोचिंग, फ्री ऑफ कॉस्ट, मात्र 90 दिनों में अंग्रेजी बोलना सीखे, स्मार्ट एंड कॉन्फिडेंट बने। With activity based on L S R W technique. Step by step अंग्रेजी सीखने के लिए कृपया हमारे YouTube channel my career doctor के playlist 90 days free spoken English course अवश्य विजिट करें। स्टडी मटेरियल की लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी गई है। ऑनलाइन या offline पेड कोर्स के लिए दिए गए नंबर या एड्रेस पर कांटेक्ट करें।
तो अगर आपने 62 देखा है इसको तो बहुत अच्छे से समझ में आ जाएगा, नहीं तो प्लीज आप उसको एक बार देख लीजिए, या फिर मैं आपको समझाने की कोशिश करता हूं Modals के बारे में। अ, बहुत ही ध्यान से इसको देखने और समझने की आप कोशिश करेंगे। कैन जो है इसका पास्ट होता है कुड। कैन का पास्ट क्या होता है? कुड। लेकिन कुड के यूज प्रेजेंट में भी होते हैं। Modals में कई सारे ऐसे Modals हैं जिनका इस्तेमाल प्रेजेंट पास्ट दोनों में होता है। वुड एक ऐसा मॉडल है जिसका इस्तेमाल प्रेजेंट पास्ट और फ्यूचर तीनों में होता है। लेकिन जैसे कुड है तो कैन का पास्ट क्या होता है? कुड। लेकिन कुड का इस्तेमाल किसमें होता है? प्रेजेंट में होता। कैन तो हमेशा प्रेजेंट में ही यूज होता है। तो could is the past form of can, लेकिन इसका इस्तेमाल कहां होता है? प्रेजेंट में भी होता है। कैसे? That I will teach you. But past में भी इसके कई सारे यूजेज हैं, प्रेजेंट में भी इसके कई सारे यूजेज हैं। तो one by one I am gonna teach you the uses of could. एक स्पीकिंग इंग्लिश पार्टनर के साथ जरूर प्रैक्टिस करें पर डे। ऐसा करने से आप में ज्यादा, you know, अगर आप ग्रुप में पढ़ते हैं, कंपनी के साथ पढ़ते हैं तो ज्यादा इंटरेस्टिंग लगेगा। हमारे टेलीग्राम चैनल my career doctor को अवश्य ज्वाइन कर ले, वहां सैटरडे और संडे को फ्री में प्रैक्टिस करवाई जाती है। देखिए, यूजेज ऑफ कैन और could. Could can be used in present and past both. Could के इस्तेमाल कहां होते? प्रेजेंट और पास्ट दोनों में होते हैं। Uses of could in present सबसे पहले कैन एवं कुड दोनों का प्रयोग किस चीज के लिए होता है? रिक्वेस्ट के लिए। जैसे कि मैं बोलूं क्या आप मेरी मदद कर सकते हैं, कैन यू हेल्प मी। लेकिन can you help me is a correct English. लेकिन अगर आप बोले कुड यू हेल्प मी तो ये ज्यादा पोलाइट माना जाता है। क्या माना जाता है? जहां जहां आप कैन का इस्तेमाल करते हैं ना, वहां क्या कर सकते हैं? कुड, रिक्वेस्ट के लिए। रिक्वेस्ट के लिए वैसे तो मैं बताया गया है, जैसे can you give me your umbrella, क्या आप मुझे अपना छाता दे सकते हैं, तो इसको आप बोलिए ना could you give me your, ये ज्यादा पोलाइट हो जाता है। नाउ आपका फिर से डाउट होगा बबलू कि सर कुड तो पास्ट है। जी हाँ, उसके यूज प्रेजेंट में भी होते हैं, पहली चीज। दूसरा आपका डाउट होगा ये फॉर्मूला क्या होता है, तो आपको मालूम है ना एफर्मेटिव का फॉर्मूला होता है सब्जेक्ट प्लस कैन या कुड, और वर्ब की इसमें क्या आती है, फर्स्ट फॉर्म प्रेजेंट में ऑब्जेक्ट। अगर सवाल पूछेंगे तो कैन और कुड पहले आ जाएगा। क्या आप मेरी मदद कर सकते हैं, अगर मैं आपसे बोलूं Amar can you help me, लेकिन अगर मुझे आपसे रिक्वेस्ट करने के लिए बोला जाए, रिक्वेस्ट करके बोलूं तो मैं क्या यूज करूंगा, कुड यू हेल्प मी। हालांकि could is the past form of can, लेकिन इसका इस्तेमाल आप प्रेजेंट में कर सकते हैं। और देखिए, can you lend me your bike, क्या आप मुझे अपनी बाइक दे सकते हैं, तो could you lend me your bike. Could you please send me an application form, क्या आप मुझे एक एप्लीकेशन फॉर्म भेज सकते हैं। तो रिक्वेस्ट के लिए आप क्या यूज करेंगे कैन के बदले, रिक्वेस्ट मतलब पोलाइटली होता है। आई बात समझ में आपको? This was the first use. और देख लीजिए और यूज क्या होता है। परमिशन के लिए आपको कल क्या बताया था, मे का यूज करते हैं। बबलू जी ने बोला नहीं मैं कैन का ही यूज करूंगा, I said you can use, right, आप कर सकते हैं, गलत थोड़ी है, but that's not proper and formal. तो परमिशन के लिए रिक्वेस्ट तो आपने देखा ही, ऑफर के लिए और पॉसिबिलिटी के लिए भी क्या यूज होता है, कुड। जैसे कि आपने, आप बोलेंगे कि सर आपने तो मैं बताया था पॉसिबिलिटी स्ट्रांग हो, राइट शकील, और बहुत कम हो तो माइट बताया था, तो फिर कुड कहां से आ गया? जैसे वह लेट हो सकता है तो ही कुड बी लेट, उसके बारे में संभावना जाहिर कर रहे हो कि वह लेट हो सकता है, तो या तो बोलो he may be late, he might be late, अगर नहीं के बराबर chance, he could be late. Now your question is कि सर ये तो बहुत कॉम्प्लिकेटेड है। इट्स नॉट कॉम्प्लिकेटेड, और ना ही कोई आपको फोर्स कर रहा है कि आप कुड ही यूज कीजिए इंग्लिश में और लिखने में, आप मे भी यूज कर सकते हैं। I hope this one is not complicated Rohit, right. तो किस चीज के लिए, पॉसिबिलिटी के लिए, ऑफर के लिए। एग्जाम्पल कुड या मे आई कम इन। नाउ चूंकि हम लोग ज्यादातर मे आई कम इन बोलते हैं, तो ऐसे में कुड आई कम इन सही है या गलत है? बिल्कुल सही है। और इनफैक्ट देखिए कैन आई कम इन ये भी करेक्ट इंग्लिश है, लेकिन परमिशन किन से मांगते हैं? सीनियर से मांगते हैं, ऑफिसर से मांगते हैं, टीचर से मांगते हैं, प्रिंसिपल से मांगते हैं, या कहीं भी किसी ऑफिस जाए तो बिल्कुल कायदे से, प्यार से, इज्जत से आप परमिशन मांगिए। तो क्या बोलेंगे? May I come in sir, could I come in sir, 100% correct. Might I come in sir, पिछली क्लास में आपको बताया था, जब बहुत ज्यादा हेजिटेशन हो बोलने में, राइट, बहुत ज्यादा हेजिटेशन हो, तब आप क्या बोलेंगे? आई होप कि कोई डाउट नहीं है इसमें। अमर, आप मुबारक हो, 6 महीने के बाद कोचिंग आए हैं, तो I hope you have no doubt. और मैं चाहता हूं कि ये वीडियो आपके पिताजी भी देखें, Good job. Anish, forward this video to his father and mark the time as well. तो कुड या may I ask you something, ये सामने वाले से क्या कर रहे हैं, रिक्वेस्ट कर रहे हैं। Could I ask you something या may I ask you something. जब रिक्वेस्ट अगर could I may you pass me the salt, could you pass me the salt या may you pass me the, वैसे सर क्या मैं कैन यू पास नहीं, बिल्कुल यूज कर सकते, क्या ये गलत है? नहीं जी गलत नहीं है, करेक्ट इंग्लिश है। लेकिन जब आप पोलाइटली बोलेंगे किसी से तो क्या बोलेंगे? Could you. The bus could be late, possibility बोला ना, Jack could be late, Bablu could be late, as usual always बोलते हैं ना, तो he may be late, he might be late और कुड बी लेट। अगला है कुड या may I help you, offer जब मैं could I help you, may I help you या how may I help you, how may I. अब देखो प्रेजेंट में कैन के बदले कुड का प्रयोग किया जा सकता है to talk about ability. Can present में कहा, इस सबको अगर मैं इग्नोर कर दूं तो कैन का यूज क्या है, एबिलिटी के लिए, जैसे मैं कर सकता हूं, आई कैन डू, तुम नौकरी पा सकते हो, you can get a job, अगर एबिलिटी है तो चांसेस है तो you may get a job. और जब क्या है, जब आपका आ जाए, जब चांसेस भी ना हो, जब आ जाए कि नौकरी चांसेस बहुत कम है तो you might get a job. तो प्रेजेंट में कैन का यूज किस चीज के लिए करते हैं, एबिलिटी के लिए। तो उसके बदले अगर आप चाहें तो क्या इस्तेमाल कर सकते हैं। अब नाउ द क्वेश्चन इज, क्या हम करें ही नहीं, इट्स नॉट कंपलसरी। क्या हम दोनों यूज कर, मेरा नाम बबलू है, क्या मैं दोनों यूज कर सकता हूं? आई कैन कुड डू, क्या मैं दोनों यूज कर सकता हूं Bablu? It's like you go home tonight and say कि मां आज मैं रोटी और चपाती खाएगा, राइट? तो आप दोनों में से क्या यूज करेंगे? एक ही यूज करेंगे। प्रेजेंट में कैन के बदले कुड का प्रयोग किया जाता है। जैसे कुड या can you run the business yourself, क्या तुम अपना बिजनेस खुद से चला सकते हो? Can you run the business, या फिर जैसे मैं जब किसी सीनियर से बात करता हूं तो मैं कैन के बदले क्या यूज करता हूं? Could. Could you help me sir, could I know your name, right? Could या can you get another job, क्या आपको दूसरी नौकरी मिल सकती है? ये तो हो गया। अब दो बहुत अच्छी चीज सीखेंगे। कुड बेसिकली पास्ट में यूज होता है। कहां यूज होता है? पास्ट में। कुड बेसिकली किसके लिए बना है? पास्ट। अभी जो आपने यूजेज देखे हैं दो तीन, वो किसमें देखे हैं? प्रेजेंट में देखे हैं। लेकिन कुड है बेसिकली किसके लिए? पास्ट में। तो देखो बाबू, ये जो है ना कुड, पास्ट में इनके क्या यूजेज हैं ये मैं बता रहा हूं, and this one is very interesting. Past में दो यूजेज, एक पास्ट के अपॉर्चुनिटी की बात करता है, कोई काम किया जा सकता था लेकिन नहीं हुआ, एक तो उसके लिए, और दूसरा प्रेजेंट में एबिलिटी के लिए क्या यूज करते हैं? कैन। तो ठीक वैसे ही पास्ट की एबिलिटी के लिए क्या यूज करेंगे? Could. Ability of past. ध्यान से देखना, could basically किसमें यूज होता है? पास्ट में। प्रेजेंट में तो आपने यूज कर लिया, लेकिन पास्ट में दो तरीके से यूज होता है। एक, जब पास्ट में एबिलिटी की बात करें, किसकी बात करें? और दूसरा, जब पास्ट में कोई काम किया जा सकता था लेकिन नहीं हुआ, अपॉर्चुनिटी थी बट you miss that. तो जब इस तरीके के हो तो उसमें आप यूज करते हैं could have plus V three. क्या यूज करते हैं? और जब इस एबिलिटी हो तो could plus we one. अब आपका सवाल होगा कि क्या हम कंफ्यूज नहीं हो जाएँगे? नहीं होंगे आप कंफ्यूज। जब मैं छोटा था तो पेड़ पे चढ़ सकता था। When I was young, when I was, when I was young, young का मतलब बेसिकली छोटा होता है, 10-12 साल के बच्चे, 8-9 साल के बच्चे। When I was young I could climb the tree, I could climb the, यहां सर अब आपका सवाल होगा कि could I can, I could climb the tree, मैं पेड़ पे चढ़ सकता हूं, बिल्कुल करेक्ट इंग्लिश है। और I could climb tree, मैं पेड़ पे चढ़ सका या चढ़ सकता था, क्या? हाँ जी बिल्कुल करेक्ट है, क्योंकि could basically past के लिए है ना जी, प्रेजेंट में आपने यूज किया, that is a different thing Amar, hello. And present में आप क्या यूज करेंगे? Could, लेकिन पास्ट में। दूसरा, मैं तुम्हारी मदद कर सकता हूं, अगर प्रेजेंट में हो तो I can help you, I can, और अगर हो पास्ट में मैं तुम्हारी मदद कर सकता था, क्या वो इस कैटेगरी में आएगा या इस कैटेगरी में? क्योंकि कर सकता था, किया नहीं, तो इसकी English I could have helped you है। स्पोकन में बहुत यूजफुल ये और राइटिंग स्किल में भी। तुम यहां आ सकते हो, you can come here, और तुम आ सकते थे, you could have come here, third form. समझ में आ रही है ये दोनों चीज? तो अब हम सीखेंगे पास्ट में। This is done, the background is done, the background is done, everyone. ये कुछ वही चीज है जो मैंने आपको बताया है, स्क्रीनशॉट ले लीजिए, आप लोगों की बुक में ये है ही। Could का पास्ट में एबिलिटी के लिए किया जाता है, could have का प्रयोग पास्ट के अपॉर्चुनिटी, आपको बोला ना एबिलिटी एंड अपॉर्चुनिटी। Could और could have दोनों का पहचान सकता था होती है, लेकिन could के बाद सेंटेंस में साफ पता चलता है कि किसी पास्ट की एबिलिटी की बात की जा रही, तब वी वन होगा।
और वर्ब थर्ड फॉर्म जब होगा तो वो किसकी बात करेगा? अपॉर्चुनिटी। तो पास्ट में सबसे पहले हम कुड की जिक्र किस चीज के लिए करेंगे यूज? जैसे कैन प्रेजेंट में कर्ता की किस चीज को बताता है? एबिलिटी, मैं कर सकता हूं, आई कैन डू, और कर सकता था, आई कुड डू। अब देखिए दर्शाता ठीक वैसे ही कुड पास्ट की किस चीज को दर्शाता है? When I was young I could climb any tree, जब मैं छोटा था तो किसी भी पेड़ पे चढ़ सकता। How many of you know climbing tree? I still climb trees. When I was young I could climb any tree. When I was young, जब मैं छोटा था मैं किसी भी पेड़ पर। Thanks God I could learn English, मैं अंग्रेजी सीख पाई। आई बात समझ में? Finally I could do it, मैं इसे कर पाया, अंततो गत्वा। तो ये तो एक कुड के यूज हो गए पास्ट में। अब अगला मैं बता रहा हूं to talk about ability of past which was not completed, यानी ऑपर जो किया जा सकता था लेकिन कुड प्लस वी वन कब होगा? जो तुम you know when I was young I could climb the tree and all, लेकिन could have plus V three कब यूज होगा? किसी कार्य को सब्जेक्ट कर सकता था लेकिन उसको कर नहीं पाया। उत्कर्ष फॉर्मूला, इसका फॉर्मूला क्या हो जाएगा? सब्जेक्ट प्लस कुड, नेगेटिव है तो नॉट हैव और वर्ब की थर्ड फॉर्म प्लस ऑब्जेक्ट। जैसे वह ट्रेन पकड़ सकता था तो he could have caught the train but didn't catch. Bablu अंग्रेजी सीख सकता था दिल्ली जाने से पहले लेकिन नहीं सीखा। यू गेटिंग दिस? मन में बदमाशी आ गई इसके। तो but Bablu could have learned English before he visited to Delhi या before he went to Delhi. Bablu could have, देखिए बबलू अंग्रेजी सीख सकता है तो Bablu can learn English. Bablu जब 10 साल का था उसी में, उसी समय सीख सकता था। When Bablu was 10 he could learn English. अब चूंकि बबलू 65 का हो चुका है तो मैं बोलूंगा कि बबलू सीख सकता था लेकिन नहीं सीखा, तो Bablu could have learned but he did not learn. इसमें पास्ट इंडेफिनिट भी है, but he could have caught the train but he didn't catch, लेकिन वो पकड़ नहीं पाया। अगला देखो, तुम मेरी मदद कर सकते थे, तुम मेरी मदद कर सकते हो तो you can help me, you can, और तुम मेरी मदद कर सकते थे, you could have helped me. समझ पा रहे हो पक्का? और आप लोग भी समझ रहे हैं ना? वेरी गुड। इसको प्रैक्टिस करके बनाइएगा, प्रैक्टिस हो रही है। आदित्य करेंगे इसको घर पर, राइट? और देयर इट इज। अब देखो वे लोग मुझे सूचना दे, देखो वे लोग मुझे सूचना दे सकते हैं, they can give me the information.
राइट? और वे लोग मुझे सूचना दे सकते थे, they could have informed me और given me information, but they did not. Past indefinite याद है ना आपको? बट दे प्रेजेंट में दे डोंट, और दे डोंट का पास्ट क्या होता है? They did not, they did not. वे लोग, अब देखो, वह परीक्षा पास कर सकती थी। अब अगर प्रेजेंट में बोलूं वह परीक्षा पास कर सकती है तो she can pass the examination because she has ability. Chances ज्यादा है तो she may pass the exam, और चांसेज ना के बराबर है तो she might pass the exam. Thanks God वह समय पर एग्जाम पास कर सकी, thanks God she could pass examination on time. और पास कर सकती थी लेकिन पास नहीं कर पाई, she could have pass the passed the examination. Spoken में इसको यूज कर लोगे अच्छे से। अब ये ट्रांसलेशंस, आप मुझसे कह सकते थे, इसको इंग्लिश में शकील यू टेल, आप मुझसे कह सकते थे,
You could have you, you could have tell me.
told me, you could have told me. Could have के बाद वर्ब की कौन सी form? Third form, third form. वो आपका पीछा कर सकता था। You tell Sonu Kumar,
You could have
वो है वो
they they could have
पीछा करना का होता है आगे करना, follow. He could have followed you, and chase भी बोलते हैं। स्टॉक, लड़कियों का अगर पीछा करते हैं that is called in English stalk, stalker भी होता है। नेगेटिव सेंस में अगर किसी का भी पीछा कर रहे हो दैट इज कॉल्ड स्टॉक। से क्या बना है? स्टॉकर। वो आपका पीछा कर सकता था तो he could have chased you, followed you. आप दूसरी बस पकड़ सकते थे, मतलब नहीं पकड़ा। You could have caught the another bus, या you could have caught another bus, but you didn't catch because your name is Bablu, because your name is Bablu. तो this is how, please take the screenshot and, uh, इनको बनाने की कोशिश करिए, and I am damn sure you will learn. So like every day I will teach you some, some words, maybe phrasal verbs including, they will help you a lot. अब देखिए पहला है ब्रूम का मतलब क्या होता है? झाड़ू, झाड़ू लगाना। Please broom the floor, floor पे क्या लगा दीजिए, या तो बोलिए sweep the floor, sweep means बुहारना। झाड़ू को इंग्लिश में क्या बोलते हैं? ब्रूम। और झाड़ू लगाना को भी क्या बोलते हैं? जैसे मिल्क मीन्स दूध और दूध निकालना, आई मिल्क माई काउ, मैं अपने गाय का क्या निकालता हूं? दूध निकालता हूं। ब्रूम द फ्लोर, फ्लोर पे क्या मार दीजिए? पैन। पैन का मतलब पता है क्या होता है? तबा, कड़ाही।
विस्क ब्रूम का मतलब पता है क्या होता है? कूड़ादान। डस्टर या, या फेदर या डस्टर, झारन। झारन पता है, समझते हैं? घर में जो झोल वगैरह साफ करते हैं ना, उसको क्या बोलते हैं? डस्टर। डस्ट को निकालने वाले को क्या बोलते हैं? डस्टर बोलते हैं। आयरन, इस्त्री या इस्त्री करना। ये इस्त्री, ये इस्त्री कल आना वाला नहीं है, ये प्रेस वाला है, right. Iron, iron my clothes as well, मेरे भी कपड़े में क्या कर दो, इस्त्री कर दो। C L O T H E S, clothes का मतलब क्या होता है? कपड़े। Please iron my clothes as well. इनको ऐसे ही बोल बोल कर प्रैक्टिस करो इंग्लिश में। Yesterday I taught you a lot of important phrasal verbs ना, they are very very important for you. Very nice. Vacuum cleaner का मतलब क्या होता है? वैक्यूम से साफ करना। मॉप पोछा लगाते हैं, स्वीप बुहारते हैं, यू नो वाइप रगड़ के पोछते हैं। तो वैक्यूम कहाँ, जैसे फ्लोर पे कारपेट है तो उस पे पोछा तो नहीं लगा सकते, तो कारपेट पे आप क्या यूज करते हैं? ड्रायर, ड्राई मीन्स सुखाना और ड्रायर मीन्स सुखाने वाला। फर्नीचर पॉलिश जानते ही हैं। फ्लोर वैक्स, फ्लोर पर वैक्स लगाने वाला। हैंगर, लट-, हैंग मीन्स लटकाना या फांसी पर चढ़ाना भी होता है। लॉन्ड्री, धुलाई के कपड़े एवं इस्त्री का स्थान, एक जगह है धुलाई के कपड़े, कपड़ा, धुलाई घर एवं इस्त्री का स्थान को क्या बोलते हैं? लॉन्ड्री। लॉन्ड्री बास्केट, जिस बास्केट में आप रखते हैं। लॉन्ड्री बैग, जिसमें आप कपड़े ले जाते लाते हैं धुलने के लिए। डू लॉन्ड्री का मतलब होता है कपड़े साफ करना। क्या होता है? Please do laundry my clothes as well, मेरे भी कपड़े क्या कर दो, साफ कर दो। You will say this to Ashok Singh Saruta. Hello Saruta भाई, please do laundry my clothes as well. What will you say? Hello Saruta भाई, please do laundry my clothes as well. Utility sink और वॉश बेसिन। देखो वॉश बेसिन, सिंक और वॉश बेसिन में क्या अंतर होता है? सिंक होता है आपका किचन में, जिसपे आप बर्तन धोते हैं उसको क्या बोलते हैं इंग्लिश में? सिंक। और जिसपे आप हाथ मुंह धोते हैं उसको क्या बोलते हैं? Wash basin. आई बात समझ में? ये करेक्ट कर लेना बाबू। बकेट या पेल मीन्स घड़ा या बाल्टी। क्लोज लाइन, कपड़े सुखाने के तार को इंग्लिश में क्या बोलते हैं? क्लोज लाइन। क्लोज और कपड़े सुखाना को क्या बोलते हैं? एयर द क्लोज, लिख लीजिए। Air the, air the, air clothes होता है। Air the clothes, please go and air the clothes, जाइए और कपड़े क्या कर दीजिए, put them on clothes line. कहां पर रख दो? कपड़े सुखाने वाली तार पर रख दो। क्लोज पिन, कपड़े सुखाने के पिन और चिमटा नहीं होता है जिसे आप दबाते हैं, राइट। डिटर्जेंट मालूम ही है। पोर्च, पोर्च का मतलब क्या होता है? ओसारा या बरामदा। बरामदा को इंग्लिश में बरांडा भी बोलते हैं, यू नो बरांडा। डोर बेल का मतलब दरवाजे की घंटी। गैराज मालूम ही है। ड्राइव वे रास्ता। ड्रेन का मतलब और ड्रेनेज का मतलब नोली, मोरी या जल निकास, जिससे होकर छोटी मोटी पानी वानी नहीं जाती है, गंदगी वगैरह, उसे हम ड्रेनेज ड्रेन बोलते हैं। ड्रेन पाइप निकास नली, डोर नॉकर दस्तक देने की कुंडी, डोर नॉब दरवाजे का नॉब होता है ना, ये नॉब है अंदर, राइट। लॉन खुला हुआ घासदार मैदान, घर के सामने जो खुला हुआ नहीं होता है उसको क्या बोलते हैं? लॉन, राइट। लॉन चेयर बगीचे की कुर्सी, लॉन मोवर लॉन की घास काटने वाली मशीन, फॉसेट का मतलब नल या टैप बोलते हो ना बाबू, टैप, इसको अमेरिकन इंग्लिश में क्या बोलते हैं? फॉसेट। क्या बोलते हैं? फॉसेट। स्क्रब या स्क्रबर घिसकर साफ करने वाला, स्क्रब होता है ना जिसको, राइट, रगड़ रगड़ के साफ नहीं कहते, उसको इंग्लिश में क्या बोलते हैं? Scrubber. So this is all about the uses of can and could. I hope you learn all these things honestly and they will help you a lot. Please do write there in the comment section, how is this video? Did you understand this or not? How is this series? You can help the needy students if they want to learn, and I assure you, you must learn to speak in English if you have decided. Thank you very much for watching. Like always, Jai Hind.